अगर आपने अभी-अभी scalping करने का सोचा है या फिर अभी तक आपने अपना ट्रेडिंग स्टाइल डिफाइन नहीं किया है, तो आप किस तरीके से scalping में ट्रेडिंग कर सकते हैं, किन चीजों का आपको खास ध्यान रखना होता है। Hi friends, welcome to Dhan. दोस्तों, ट्रेडर्स बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं। Some people feel comfortable holding the position for a very long time, कुछ हफ्तों के लिए, कुछ महीनों के लिए। These are called positional traders. कुछ ट्रेडर्स अगले कुछ दिनों के लिए स्टॉक को होल्ड करते हैं, चाहे वो डेरिवेटिव पोजीशन हो या कैश मार्केट की पोजीशन हो। अगले कुछ दिनों तक अगर आप इसको होल्ड कर रहे हैं, then you are more likely a swing trader. अगर आप पोजीशन आज सुबह इनिशिएट करते हैं और शाम होते होते, मार्केट खत्म होते होते अगर आप उसमें से एग्जिट कर जाते हैं, then you are a intraday trader. Intraday traders भी बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं, जिनमें से एक इंट्राडे ट्रेडिंग स्टाइल बहुत ही खास टाइप का ट्रेडिंग स्टाइल है। This is called scalping. What exactly is scalping और who exactly is a scalper? A scalper is a person, a scalper is a trader जो बहुत छोटे टाइम फ्रेम के लिए, बहुत छोटे पॉइंट्स के लिए हैवी क्वांटिटी परचेज या सेल करता है। आपने कई टेंस ऑफ या हंड्रेड्स ऑफ लॉट्स आपने निफ्टी फ्यूचर के और या फिर ऑप्शन के बाय या सेल करे और अगले कुछ मिनटों के अंदर, प्रेफरेबली सेकंड्स के अंदर भी अगर आप उसको एग्जिट कर जाते हैं छोटे पॉइंट्स के लिए। फॉर एग्जांपल, आपका टारगेट था निफ्टी के 15, 20, 25 पॉइंट्स। अगर आप सिर्फ इतने छोटे छोटे पॉइंट्स के लिए, और कभी-कभी कुछ एक्सपीरियंस स्कैल्पर्स निफ्टी के एक एक दो दो पॉइंट के लिए भी ट्रेडिंग करते हैं, तो डिपेंड करता है कि आपका एक्सपीरियंस कितना है मार्केट के अंदर, उसके बेसिस पे आप अपनी scalping की पोजीशंस इनिशिएट करते हैं और आप अपने टारगेट्स, नंबर ऑफ लॉट्स, ये सारी और कितना पीरियड आप मार्केट में रहेंगे, ये सारी चीजें आप डिफाइन करते हैं। तो scalping एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लेकिन बहुत ही इंट्रिकेट ट्रेडिंग स्टाइल है जो किसी को भी बहुत कॉशन के साथ एक्सरसाइज करना चाहिए। एक बिगिनर को लंबा टाइम स्पेंड करना चाहिए पहले scalping समझने के लिए और उसको किस तरीके से एग्जीक्यूट करना है, उसका माइंडसेट डेवलप करने के लिए उसको मार्केट में एक अच्छा खासा टाइम स्पेंड करना चाहिए। आज इस video के थ्रू मैं आपको ये बताने वाला हूं कि अगर आप बिगिनर हैं, अगर आपने अभी-अभी scalping करने का सोचा है या फिर अभी तक आपने अपना ट्रेडिंग स्टाइल डिफाइन नहीं किया है, तो आप किस तरीके से scalping में ट्रेडिंग कर सकते हैं, किन चीजों का आपको खास ध्यान रखना होता है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं इस video को, और यहां पर हमारी पूरी डिस्कशन यहां से scalping पे रहेगी। तो scalping होती क्या है ये हमने समझी, लेकिन scalping में आपके टारगेट्स बहुत छोटे रहते हैं क्योंकि बड़ा पैसा दांव पे लगा होता है और आप बहुत छोटे पीरियड के लिए मार्केट में बैठेंगे। इसका मतलब पहला लेसन, क्योंकि आप मार्केट में बहुत ही छोटे पीरियड के लिए बैठने वाले हैं, daily chart, 2 hourly chart, 1 hourly chart, generally आप इतने बड़े टाइम फ्रेम के चार्ट्स नहीं देखेंगे।
तो आप देखेंगे कुछ सेकंड्स के चार्ट और मे बी मैक्सिमम कुछ मिनट्स के चार्ट्स। tv.dhan.co platform जहां पर ट्रेडिंग व्यू धन के साथ इंटीग्रेटेड एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको मिलता है और यहां पर आप ट्रेडिंग व्यू के इंडिकेटर्स को एक्सेस कर सकते हैं। यहां पर आप नोटिस करेंगे we have time frame starting from 5 seconds to 125 minutes, so almost her type का टाइम फ्रेम हमने यहां पर आपको प्रोवाइड कर रखा है, जिसमें से आज हम यहां पर यूज करेंगे 1 मिनट टाइम फ्रेम। तो पहली चीज, टाइम फ्रेम कौन सा यूज करना है, आप इसमें 1 मिनट, 2 मिनट या 30 सेकंड का टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं। सेकंड, कौन सा इंडिकेटर यूज करें, किस तरीके से यूज करें कि हमें एंट्री और एग्जिट सिग्नल प्रिसाइजली मिले, क्योंकि scalping में आपके पास सोचने का टाइम नहीं मिलेगा। The market will react so volatile in the next few seconds. Market में छोटी-छोटी जो वेव्स आती हैं वो आपको बहुत तंग करेंगी, आपको बाहर निकालने की कोशिश करेंगी। इसका मतलब हमें यहां पर चाहिए objectivity, objectivity to enter and exit the trade at exact price level जहां पर हमें करना चाहिए था। दोस्तों, प्रॉफिट और लॉस बाद में आता है। पहली इंपॉर्टेंट चीज है कि आप जो करना चाहते थे क्या वो भी कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि प्रॉफिट और लॉस मार्केट कंडीशंस की वजह से हो तो अलग बात है, लेकिन अगर प्रॉफिट और लॉस आपके बिहेवियरल बाइसेस की वजह से भी हो रहे हो तो आप दो दो बार लॉसेस बियर कर रहे होंगे, आपके लॉसेस यहां से डबल हो सकते हैं। इसलिए पहली चीज हमें प्रिसाइज एंट्री और एग्जिट पॉइंट चाहिए इसके अंदर, और क्योंकि हमें छोटे रिटर्न्स चाहिए, हमें छोटी मूवमेंट चाहिए, इसीलिए आप यहां पर रिवर्सल्स के थ्रू छोटी मूवमेंट आसानी से कैच कर पाएंगे, क्योंकि एक बड़ी कैंडल भी अगर रिवर्सल की बनेगी, अब अपना अब अपना प्रॉफिट यहां पे बुक करके मार्केट से बाहर हो जाए। तो यहां पर रिवर्सल फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले मैं यहां पर यूज करूंगा एक ऑसिलेटर, और ये एक बहुत ही खास टाइप का ऑसिलेटर है क्योंकि ये एक नॉर्मल किसी और ऑसिलेटर से ज्यादा एडवांस्ड है, या फिर मैं बोलूं कि किसी और ऑसिलेटर से ये कम वॉलेटाइल है। तो बार-बार आपको एंट्री एग्जिट नहीं देगा, जिस एक टाइम पे देगा उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा हाई होगी रिवर्सल की। तो यहां पर मैं ऑसिलेटर मूव करता हूं विलियम परसेंटेज आर, लेकिन हमें यहां पर बार-बार एंट्री एग्जिट सिग्नल नहीं चाहिए, इसीलिए मैं इस इंडिकेटर को, इस ऑसिलेटर को थोड़ा स्लो कर देता हूं और यहां पर इसके पैरामीटर्स को मैंने चेंज करके कर दिया 140 इंस्टेड ऑफ 14। आप नोटिस कीजिए अब ये मुझे बार-बार एंट्री एग्जिट एंट्री एग्जिट नहीं दे रहा। अब मुझे पता लग गया कि इस लेवल के ऊपर ये मार्केट ओवरबॉट हो चुकी है। अब मुझे यहां से सेल सिग्नल ढूंढना शुरू करना है। वो सेल सिग्नल कैसे मिलेगा वो मैं ढूंढूंगा macd के थ्रू। अब यहां पर हम चलते हैं निफ्टी के चार्ट पे और निफ्टी में हमने 1 मिनट का चार्ट अप्लाई किया, तो यहां पर हमने लगाया विलियम परसेंटेज आर, जिसके पैरामीटर्स मैंने कर दिए 140, जिससे थोड़ा स्लो हो जाएगा। दूसरा, इसके स्टाइल में जो मैंने इसकी लाइंस है, मुझे चाहिए एक्सट्रीम लेवल, तो मैं यहां पर भी इनके नंबर्स को चेंज कर देता हूं। ये मैं इसको कर देता हूं माइनस फाइव और माइनस, बिल्कुल ही एक्सट्रीम लेवल जो ऑसिलेटर के हैं वो मैं यहां पे पकड़ लूंगा। और साथ में मैंने अप्लाई किया macd, macd को भी थोड़ा स्लो कर देते हैं, जो हो गया 24 और 52। तो मैंने मूविंग एवरेजेस 12 की जगह 24 यूज करी है और 26 की जगह 52 यूज करी है। इससे ये भी मेरी मूविंग एवरेज थोड़ी सी स्लो हो जाती है, macd स्लो हो जाता है। अब यहां पर एक क्वेश्चन आपके माइंड में आएगा कि हमने इन पैरामीटर को चेंज ही क्यों किया। दोस्तों, जितना बड़ा टाइम फ्रेम पे आप काम करेंगे टेक्निकल में, उसका सक्सेस रेट इंडिकेटर का ज्यादा रहता है। टाइम फ्रेम छोटा होते ही इंडिकेटर में वॉलेटिलिटी ऐड हो जाती है, कैलकुलेशंस बार-बार होती हैं और ये बार-बार स्पेशली लीडिंग इंडिकेटर जैसा कि एक ऑसिलेटर है विलियम परसेंटेज आर, ये बार-बार buy sell buy sell buy sell provide करेगा। To avoid that volatility in the indicator, हम उन इंडिकेटर को थोड़ा स्मूथ कर देते हैं, उसके पैरामीटर्स बड़े कर देते हैं टाइम फ्रेम की वॉलेटिलिटी को कंपेंसेट करने के लिए। आप सेम पैरामीटर भी यूज कर सकते थे, सिर्फ उसका सक्सेस रेट कम रहता, और क्योंकि आप scalping कर रहे हैं और आपका बड़ा फंड मार्केट में लगा हुआ होगा, इसीलिए मैं वहां पर कुछ कॉम्प्रोमाइज करना नहीं चाहता हूं अपने बड़े फंड के साथ। पोजिशनल ट्रेडिंग में अगर मेरा 4 बार स्टॉप लॉस कटेगा, मुझे सोचने का टाइम मिलेगा, लेकिन scalping में सोचने का टाइम नहीं मिलेगा, मेरा कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा उन 4 स्टॉप लॉसेस के साथ, और क्योंकि एनीवेज मेरी पोजीशन बड़ी स्टक होगी वहां पे, इसीलिए आई ऑलवेज मेक श्योर कि मैं अपने पैरामीटर्स को थोड़ा सा स्मूथ कर दूं अगर मेरा टाइम फ्रेम छोटा है तो। तो मैं अपनी scalping में इंडिकेटर्स के बड़े पैरामीटर्स को यूज करता हूं। आइए देखते हैं स्ट्रेटेजी काम किस तरीके से करती है। तो अभी तक हमने क्या क्या देखा, पहला 1 मिनट चार्ट, दूसरा किसका, इंडेक्स का, तीसरा इंडिकेटर macd 24:52, not 12:26, और William percentage R with parameter 140 instead of 14, और ऑल्सो उसकी जो हॉरिजॉन्टल लाइंस थी वो माइनस फाइव और minus ninety five instead of minus twenty and minus eighty. आइए समझते हैं स्ट्रेटेजी काम किस तरीके से करती है। अगर आपको ये सारे पैरामीटर समझ में आ चुके हैं, आपने मेरे साथ साथ tv.dhan.co platform पे इन सबको अप्लाई कर लिया है, तो चलते हैं आगे, समझते हैं हमें ट्रेड कहां पर लेना है। तो जब जब विलियम परसेंटेज आर अपने इस लेवल से ऊपर जाएगा और इसके बाद macd मुझे सेल सिग्नल प्रोवाइड करेगा, as you can see here, यहां पर विलियम परसेंटेज आर इस हॉरिजॉन्टल लाइन के ऊपर गया, इसके बाद मुझे यहां पर सेल सिग्नल जनरेट होता मिला। मैंने यहां पर सेल सिग्नल इनिशिएट किया, मैंने अपना सेल ट्रेड इनिशिएट किया और यहां पर मार्केट का लेवल चल रहा था 22,171।
और उसके बाद मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, तकरीबन 70-80 पॉइंट का डाउन मूव मुझे इजी मिल गया था। इंटरेस्टिंग बात, अगर आपका इस स्ट्रेटेजी में स्टॉप लॉस कटता भी है वो बहुत ही माइनर सा रहेगा। हम ऑलरेडी इंडिकेटर को स्मूथ करके अपने स्टॉप लॉस वाले जोन को बहुत कम कर चुके हैं, सक्सेस रेट इंक्रीज कर चुके हैं ऑलरेडी इसका, लेकिन स्टिल आप नोटिस कीजिए यहां पर आपको बड़े मूव्स मिल रहे हैं। और यहीं पर हम एक और एग्जांपल देखते हैं। फॉर एग्जांपल यहां पर फिर मेरी मार्केट ऊपर जाती है, यहां पर मुझे macd ने सेल सिग्नल प्रोवाइड किया और मैंने इसके नीचे जब इसको शॉर्ट सेल किया 22,158 के आसपास ये मार्केट नीचे गई है 22,133, अप्रॉक्सीमेटली 20-25 पॉइंट की मुझे डाउनसाइड इजी मिली है। आपको इन्हीं दो कैंडल्स के अंदर रादर आपके लिए ये कैंडल काफी थी प्रॉफिट कमाने के लिए। एग्जैक्टली इसका उल्टा देखते हैं, बाय कब करना है तो हमें ढूंढना है वो जोन जहां पर विलियम परसेंटेज आर माइनस नाइंटी फाइव के नीचे जाता है। इसके बाद जब macd मुझे बाय सिग्नल देगा तो मैं बाय करूंगा, लेकिन macd ने बाय सिग्नल दिया मार्केट खत्म होने के टाइम पे, अगले दिन मार्केट गैप अप खुली तो ये ट्रेड मेरे हाथ में नहीं आ पाया, कोई प्रॉब्लम नहीं, मार्केट ने दोबारा डिप लिया। यहां पर ऑलमोस्ट 95 के आसपास आते आके जब macd ने मुझे दोबारा सिग्नल दिया अप्रोक्सीमेटली अराउंड दिस लेवल, वहां से भी हमें अच्छी, अच्छी खासी अपसाइड देखने को मिली है। आपके लिए अगली 2 3 4 कैंडल्स काफी थी प्रॉफिट कमाने के लिए, और इस मार्केट ने ये इस अपमूव के अंदर आप आराम से प्रॉफिट बुक कर चुके होंगे और इस मार्केट ने आपको बहुत लंबा ट्रेंड दिया है यहां से। तो scalping एक बहुत ही खास टाइप का ट्रेड होता है जहां पर आपके बिहेवियरली स्ट्रांग होने की बहुत बड़ी रिक्वायरमेंट, बहुत स्ट्रांग रिक्वायरमेंट होती है। ये इंडिकेटर्स आपकी मदद करेंगे आपको प्रिसाइज होने के लिए, आपको ऑब्जेक्टिव होने के लिए और आपको सही टाइम पे एंट्री और एग्जिट कराने के लिए। दोस्तों सिर्फ एंट्री इंपॉर्टेंट नहीं है, सही टाइम पे एग्जिट भी इंपॉर्टेंट है। आप अगर यहां पर प्रॉफिट बुक नहीं भी कर पा रहे हैं या फिर आपकी ग्रीड इस बीच में आपको डिस्टर्ब कर रही है, तो भी एटलीस्ट जब macd आपको रिवर्सल सिग्नल दे उस समय आप अपने सारे बाइसेस को साइड पे रख के यहां पर अपनी पोजीशन से जरूर एग्जिट करेंगे। So make sure you are highly precise, you are highly objective in execution of your trades, क्योंकि मार्केट में पैसा लूज करना इजी है, उसको रीगेन करना बहुत मुश्किल है। So make sure you follow all the rules. हमने बहुत सारी कंडीशंस ऐड करी हैं to make it highly profitable. I hope आपको ये स्ट्रेटेजी अच्छी लगी होगी। Please make sure you comment in the comment section and share this strategy with all your friends who want to pursue scalping. Thank you so much. See you in the next video.
Investments in the securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.